हलो गाईज आप देख रहे हैं वाईजी लौर मैं हूँ वाईजी और आज हम पढ़ेंगे ब्रीच और फ्रस्ट्रेशन ओफ कॉंट्राक्ट लौ अफ कॉंट्राक्ट में ठीक है तब उनको फुलफिल नहीं करनी लेकिन अगर कोई प्रोवीज़न के अंडर में उनके पास कोई एक्सेप्शन नहीं है और उन्होंने अपनी प्रॉमिसेस फुलफिल नहीं करी एक पार्टी नहीं करी तो वो पार्टी को बोलेंगे कि उसने कर दिया है ब्रीच ऑफ Υंपे ब्रीच का ये scene है कि सामने के सामने ब्रीच हो गई मेर कोछ चीज दी कौट्राक्ट के अंडर में मैंने उस दिन जिस दिन सामने कि प्रामिस दी चांद को करने करन b Rice कि अपको करती है कि अपको फल्फिल तो तरे के ब्रीच है अब जैसे मालो डो बंदे हैं अ और बी अब अने अगर ब्रीच कर दी एक्चल ब्रीच कर दिया कर दी तो भी वहाँ पे Contract को repudiate कर देगा एक्ट कर देगा मतलब खतम कर देगा एंड कर देगा वहीं के वहीं क्योंकि सामनेल ने ब्रीच कर दिना आप वह अपनी फुल्फिल क्यों करें प्रॉमेस जब भी ब्रीच ऑफ कॉंट्राक्ट होता है तो तीन रेमेडीज होती है सामने लिप पार्टी के पास जो अफेक्टेड होती है जिसको एक्चुली लॉस हुआ था अस ब्रीच से पहला डामेज डामेज मतल स्पार्ड परफॉर्मेच चाहिए अपने कॉंट्राक्ट की होता है इंजंक्शन मतलब बेसिक लिएप सिंपल में होता है कि सामने आला कोई ही चीज कर रहा है कोई आक्ट कर रही है तो आप कोड के पास जाके बोलोगे कि देखो वहा कर रहा है उससे मिरा यरुट वालेट से section 73 दे 75 मतलब breach of contract कर दोगे तो होगा क्या section 73 बोलता है कि compensation देना पड़ेगा for loss or damage caused by the breach of contract इसमें बहुत important बात है कि जो compensation या damages मिलेंगे वो एकदम reasonable होने चाहिए और उत्ते ही होने चाहिए जितने reasonably foreseeable है मतलब out of the way जाके remote damages कुछ हो गए तो उसका compensation नहीं देगा सामने वाली पार्टी reasonably foreseeable damages ही देने हैं इसका सबसे landmark case है Headley वर्सेज बैकसंडेल इसमें एक बंदा था और उसकी एक मिल थी अब इस मिल में जो equipment वगए लगे थे उसमें crank shaft था जो खराब हो गया था तो अब हैडली ने क्या करा वो crank shaft ठीक होने के लिए किसी को दिया कोई repairman वगए रोगा ठीक है जो था बैकसंडेल अब बैकसंडेल वो crank shaft repair करने के लिए अपने साथ ले गया और जब उसको return करना था उसके एक week बाद उसने return करा ठीक है तो एक week तक ये मिल रुकी रही इसमें कोई काम नहीं हुआ और इसको headly को हो गया बहुत ही खतरनाक नुकसान और इसको अगर दिमाग खराब की ये क्या बात हुई एक हफता लेट आया मेरा लाखों का नुकसान हो गया है इसकी वज़े से ये वो तो वो गया court और उसने बैक संडेल के अगे इस case करा है उसने बोला कि देखो इसने ये एक week लेटर दिया अपना promise फुल्फिल करा तो ये मेरे को damages देगा जो भी यहाँ पर मेरे loss हुआ है मिलके अंडर उसका तो सवाल ये उठा कि जो भाई इसको जो contract करने को दिया था और वो फुल्फिल ना करने का जो consequence है मिल ना चलना एक हफते तक वो बहुत remote है क्या तो court ने बुला हाँ बहुत remote है क्योंकि सबसे पहली बात तो Hadley ने बैक संडेल को नहीं बोला था कि भाई अगर तू लेट हुआ तो मेरी मिल चलना बंद हो जाएगी और बैक संडेल reasonably सोच नहीं सकता कि भाई वो मेरे उपर पूरा का पूरा dependent है एक मिल के पार्ट को लेके तो इधर बैक संडेल को मिल से जो damages हुए है जो मिल नहीं चलने की वज़े से हुए है वो देने के लिए लायवल नहीं करा कोट ने कोट ने वोला कि भाई ये बहुत ही remote damages है और ये बैक संडेल नहीं देगा अगर पहले ही हैडली इसको बता देता बैक संडेल को कि भाई मिल नहीं की compensation या loss या damage जो भी हुआ है जो breach of contract से हुआ है वो कोट determine करता है ठीक है 74 में पहले से ही penalty stipulated होती है अब देखो दो तरीकी बाते हैं अगर मालो पहले से compensation set है जो की reasonable है जितना आपको injury होने वाली है उसके proportion में है तो फिर तो वो liquidity damages होगा लेकिन इसको penalty कब बोलेंगे इसको penalty बोलेंगे जब मालो बहुत exorbitant damages दे रखे हैं ठीक है कि मालो injury हुई 1000 रुपे की लेकिन लिख रखा है आप 2000 दो गए मेरे को compensation में तो ये penalty हुई penalty क्यों लगाते हैं penalty का system इसलिए डालते हैं कि मालो मैं हूँ मेरे लिए contract की performance बहुत ज़्यादा important है जो मेरे को loss हो उससे बहुत ज़्यादा ठीक है तो अब मेरे को फरक नहीं बढ़ता कि मेरे को 1000 रुपे का loss हो तो तो तुम 1000 रुपे दे दो जो मेरे को injury हुई इससे मैं बहुत ज़्यादा का compensation मांग रहा हूँ तो उसको penalty बोलते हैं ये इसलिए करते हैं ताकि सामने लिए party पे एक deterrent effect है और वो contract फुल्फिल कर ले अपना जो उसकी promise से फुल्फिल कर ले compensation की बात ही नहीं आने दे क्योंकि ज़्यादा नुकसान कोई क्यों कराएगा वो फुल्फिली कर लेगा ना contract डबल पैसे दिने से बढ़िया तो और next section 75 जो बोलता है party rightfully rightfully rescinding contract entitled to compensation a party है b party है ठीक है इदर b ने गलती करी a ने rightfully resign करा तो a entitled है compensation के लिए लेकिन मान लो a ने ही गलती करी और a ने ही resign कर दिया तो a को compensation नहीं मिलेगा क्योंकि a ने rightfully resign नहीं करा wrongfully resign करा है अगर rightfully resign करेगा तो ही compensation मिलेगा ऐसा section 75 बोलता है तो यह तो हो गया breach of contract अब बात करते है frustration of contract की frustration और breach में के अंतर है breach में एक party की गलती की वज़े से एक पार्टी की acts की वज़े से वो पार्टी fulfill नहीं कर पाती contract लेकिन frustration में क्या होता है कि जो चीज है ना contract की जो करनी थी वही destroy हो गई कुछ deliver करना था वो जो deliverable item था वही destroy हो गया या फिर unattainable हो गया जो परपस था contract का किसी भी reason से हो अने टेबल मलता वह करी नहीं सकते आप तो contract basically frustrate हो गया कि कर कैसे नहीं सकते नहीं कर सकते तो बस नहीं कर सकते तो frustrated contract हो गया वह जो frustration है वह self induced नहीं होना चाहिए जैसे breach एक party खुद से करती है वह self induced होती frustration में आपकी गलती नहीं होने चाहिए frustration circumstances से हो गया तो ठीक है तभी वह frustration होगा अगर आपने कोशिश करके उसको frustrate करने की try करी तो वह frustration की definition में नहीं बैटेगा क्यूंकि frustration should not be self induced section 65 बात करता है restitution under frustration की जैसे मालो A बंदा है और B बंदा है B को कुछ काम करना था वो अब होई नहीं सकता ठीक है मतलब impossible हो गया मतलब करी नहीं सकता है वो तो contract basically frustrate हो गया तो A बंदे ने B को अगर कुछ दिये है समान कुछ दिया है मालो contract होने से पहले कुछ advance दिया हो या कुछ दिया हो दे नहीं पाया तो अब वो रेंट दे नहीं पाया तो फिर वो contract का ब्रीच हो गया तो इसने बोला कि देखो contract frustrate हो चुका है क्योंकि enemies ने मेरे घर पे कपज़ा कर रखा जो rent वाला घर है दो साल से तो मैं कैसे rent दूँ अगर मैं खुदी नहीं रह पा रहा हूं मैं तो फिर वारडेन वर्सिस जेन में mention किया था अपलाए नहीं करा उसके बाद यह अपलाए हुआ था landmark case of Taylor वर्सिस कैडवल में अब Taylor वर्सिस कैडवल में क्या हो था कैडवल था defendant टेलर था plaintiff टेलर ने कैडवल का music concert के लिए एक hall था music hall वो किराय पे लिया था लेकिन वो music concert होने से पहले ही वो उसका hall जल गया पूरा और वो जो जलना था उसमें किसी की गलती नहीं थी ना कैडवल की थी ना टेलर की थी तो इधर contract फ्रस्टेट हो गया क्योंकि music hall जो किराय पे लिया था उधर concert कैसे होगा जब hall ही नहीं बचा hall में याग लग गई तो यहां पर court ने बोला कि भाई doctrine of frustration लग जाएगी और contract फ्रस्टेट हो जाएगा तो doctrine of frustration पहली बार डिसकस हुई थी पारडेन वर्सेज जेन में लेकिन पहली बार अपलाई हुई थी टेलर वर्सेज कैडवल में अब अपन देखेंगे कुछ कंट्री में वार हो जाती है तो यह एक सूपर वीनिंग इलिगालिटी का एक्जामपल है मतलब on the face of it contract ही illegal हो गया क्योंकि आप contract नहीं कर सकते एलियन एनिमी के साथ और दूसरी कंट्री के साथ वार हो गई तो उसके सारे सेटिजन एलियन एनिमी हो गए तीसरा है डेथ या कॉंसर्ट में प्लेंटिफ ने हायर किया था कि भाई तिरको प्यानो बजाना है लेकिन वह बिमार पढ़ गए उस दिन तो contract इस केस में court ने फ्रस्टेट कर दिया उसने बुला कि उसको नहीं पता था कि बिमार पढ़ने वाली ना उसकी गलती से बिमार हुई है तो यह एक king बनाते हैं तो coronate करते हैं उसको तो वह पूरा एक तरह से परेड़ वरेड होने वाली थी तो रोड के दोनों साइट घर वगेरा बिल्डिंग वगेरा होती है तो यहां पे भी बिल्डिंग वगेरा घर वगेरा थी तो इन में से एक बिल्डिंग में plaintiff ने बात की थी कि भ अधर भाई frustrating event यह इसलिए है क्योंकि जो object of the whole contract था ना वो था coronation देखना अब वही नहीं हुआ जो contemplated event था वही नहीं हो रहा है तो यह frustrated contract ही होगा plaintiff की liability नहीं होगी कि वह आप से flat तब भी लें क्योंकि वह क्या करेगा अपने flat में उसका पूरा contract का objective coronation process देखना था ना तो तो यह था क्रेल वर्सेज हेंटरी का case उसके बाद next change of circumstances यह बहुत वाइड है कुछ भी हो सकता है लेकिन court reasonable में देखेगा कि कितने change हुए है मतलब frustrating level पे change हुए है कि ऐसे भाना मार रहा है और आखरी यह delay यह भी circumstances से decide होएगा case to case decide होएगा कि delay frustrating है कि नहीं है या सामनाली की गलती है delay में कि नहीं है वो case to case depend करता है लेकिन एक बात ध्यान रखना delay के context में change of circumstance के context में commercial hardship नहीं आती इस doctrine के अंदर ऐसा नहीं हो सकता कि delay आप कर रहे हो क्यूंकि आपसे काम टाइम पे हो नहीं पाया हो सकता था लेकिन आपसे नहीं हो पाया क्यूंकि बहुत महंगा बता कैसे घरिता घरित के ला ठीक है raw material बजार में available ही नहीं है तो वह सकती condition frustration of contract की बहुत महेंगा है raw material इसले मैं आपका समान नहीं बना पाया यह कोई condition नहीं होती commercial hardship does not fall under this doctrine याद रखना तो यह हो गया है वीडियो complete लेकिन जाने का नहीं है यहां पर आएगे contract के playlist और यहा लाइक मार दो कमेंट कर दो ज्यादा अच्छा लगाता और सब्सक्राइब कर दो भी तक नहीं करा तो क्या कर रहे हो चलो मिलते हैं वीडियो में बाई बाई टाटा सीया